Welcome friends, welcome to my YouTube channel. तो आज हम फ्लेमिंगो कंपनी का ऑर्थोपेडिक हीट बेल्ट चेक करने वाले हैं। तो इसमें क्या प्रॉब्लम है, ये हीट नहीं कर रहा है। तो ये हीट क्यों नहीं कर रहा है अभी है इस वीडियो में आप चेक करने वाले हैं। तो अभी आपको बताते हैं। देखो ये अभी यहाँ पर है, पावर चालू कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक इसमें एक बल्ब है, तो ऐसे ऑन करने से यहाँ के एक बल्ब है ना, ये चाल एक ग्लो होना चाहिए था। तो ये पहली बात तो ये बल्ब ग्लो नहीं हो रहा है, और दूसरी बात ये गर्म नहीं हो रहा है। तो ठीक है, तो इसमें ये गर्म क्यों नहीं हो रहा है पहले वो हमें उसको फॉल्ट ढूंढना है। ये फॉल्ट मिलने के बाद ये फॉल्ट को हम कैसे रिपेयर करते हैं अभी इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो सबसे पहले हमें इसको खोलना है। खोलने के लिए हमें एक स्क्रू ड्राइवर की मदद लगेगी। स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से इसको हम खोल लेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इस पर चार स्क्रू है, तो चारों स्क्रू हमें पहले खोल लेना है। चारों स्क्रू खोलने के बाद हमें एक कवर खोल लेना है। ये देखो चौथा वाला स्क्रू भी हम निकाल दिए हैं। तो ये स्क्रू यहाँ पर है, तो ये इसको हम ऐसा निकाल देंगे, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं इधर थोड़ा जलने का निशान है, और दूसरा यहाँ पे थोड़ा भी जलने का निशान है। थोड़ा पास से देखो बताता हूँ। देखो यहाँ पे भी जलने का निशान है। ये एक रजिस्टर से ये भी थोड़ा जल गया है, थोड़ा इसको अलग कर दो, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पट्टी में भी ये जल गया है। तो ठीक है, हमें तो प्रॉब्लम क्या है तो मालूम ही गिर गया है कि ये रेजिस्टेंस जल गया है, इसलिए आगे पावर सप्लाई नहीं जा रहा है। तो अभी क्या करना है, सबसे पहले पावर को बंद करना है। पावर को बंद करने के बाद अभी इसको हम पूरा कैसे चेक करते हैं ये आपको बताने वाला हूँ। मतलब समझो किसी किसी केस में ये भी सही होता है तो आगे कैसा प्रॉब्लम आ सकता है, या, या दूसरा इसमें क्या क्या प्रॉब्लम हो सकते हैं, अभी मैं आपको पूरा इसको बताने वाला हूँ। तो देखो इसमें टोटल तीन प्रॉब्लम हो सकते हैं। एक तो ये वायर है, ये पिन से लेके यहाँ तक, ठीक है, इसमें प्रॉब्लम आ सकता है। दूसरा इसमें प्रॉब्लम आ सकता है, और तीसरा इस यहाँ से लेकर यहाँ तक अंदर कॉइल होती है, तो ये कॉइल में प्रॉब्लम हो सकती है। तो अभी आपको पूरा को चेक कैसे करते हैं वो बताने वाला हूँ। तो चेक करने के लिए सबसे पहले आपको एक कंटिन्यूटी टेस्टर चाहिए। ये मार्केट में तीस रुपये के आराम से मिल जाता है, ठीक है। तो वायर का एक सिरा लेना है। देखो ये वायर का ये सिरा यहाँ से लेके यहाँ तक है, ठीक है। तो अभी हमको यहाँ से लेके यहाँ तक चेक करना है। तो क्या करेंगे, इसको एक साइड में इधर जोड़ देंगे ऐसा। <clears throat> जोड़ने के बाद देखो जहाँ पे जल रहा है, यहाँ पे जल रहा है कि नहीं जल रहा है, मतलब एक साइड से सही है और दूसरे साइड चेक करेंगे हम।
देखो यहाँ पे जल रहा है, मतलब इसमें कंफर्म हो गया कि अपना वायर सही है, ठीक है। तो अभी यहाँ से लेके यहाँ तक सही है, तो अभी यहाँ से लेके यहाँ तक हमको चेक करना है कि अगला पोर्शन सही है कि नहीं। तो अभी ये ये वाला बीच का पोर्शन है ना, ये थोड़ा बाद में चेक करता हूँ, थोड़ा अभी ये बताता हूँ। इसके अंदर ना एक कॉइल होती है, ऐसे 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 कॉइल होती है, हीटिंग कॉइल। तो कभी कभी वो हीटिंग कॉइल भी ख़राब होती है ना, तो भी ये काम करना नहीं, ये काम नहीं करेगा। तो अभी ये अंदर की हीटिंग कॉइल सही है कि नहीं वो देखेंगे। तो क्या करना है, देखो ये अंदर से वायर आई है, तो वायर को यहाँ पर एक और यहाँ पर एक, तो देखो इसमें ना थोड़ा डिम ग्लो हो रहा है। तो डिम क्यों ग्लो हो रहा है कि अंदर हीटिंग कॉइल है ना, वो थोड़ा पावर खा रही है इसीलिए। तो अभी डिम ग्लो हो रहा है मतलब ये अच्छा है अंदर एकदम फुल डिम ऐसा ग्लो, एकदम फुल, एकदम फुल ग्लो होता ना तो एकदम, तो क्या होता तो अंदर शॉर्टिंग है, शॉर्ट हुआ है, ऐसा हम फाइनल डिसीजन दे देते। पर पर नहीं, ये देखो डिम ग्लो होना चाहिए और डिम ग्लो हो रहा है, ठीक है। तो मतलब अंदर की कॉइल सही है। तो बचा ये, तो यहाँ पर तो देखने से मालूम गिर रहा है कि ये ख़राब है। तो अभी इसको हम रिपेयर नहीं करेंगे क्योंकि ये रिपेयर करने लायक तो है नहीं, ठीक है, क्योंकि रिपेयर करेंगे फिर से प्रॉब्लम हो जाएगा। तो अभी इसको हम एक आसान सस्ता जुगाड़ करने वाले हैं। ये देखो, ये हमारे पास एक बेड स्विच है। तो देखो ये सस्ता वाला जुगाड़ हमारे पास है। तो क्या करेंगे हम, इसके बदले ये बेड स्विच लगाने वाले हैं, ठीक है। तो क्या करेंगे अभी देखो इस पे ना, इस पे क्लियरली लिखा है, क्या लिखा है, इनपुट 220 से 240। मतलब क्या है कि हम इसको निकाल के सीधा पावर दे सकते हैं, मतलब सीधा पावर भी दे देंगे ना तो ये सही, मतलब पहले ऐसा ही वर्क करने वाला है, ठीक है। तो क्या है होने वाला है, जब तक हम चालू रखेंगे तब तक गर्म, बंद करेंगे गर्म, बंद करने के बाद वैसे ही नॉर्मल हो जाएगा, ठीक है। तो क्या करेंगे, फिर से इसको हम निकाल लेंगे। तो अब हम ये दोनों वायर काट देंगे और इसके बदले ये स्विच लगाने वाले हैं। तो क्या करेंगे, सीधा कट लगा देंगे, ये साइड का कट और इधर भी एक कट लगा देंगे, ठीक है। ये इसको निकाल देंगे। तो वायर को काट दिया हमने, तो इसको ऐसा वायर को पहला खोल लेते हैं, ठीक है।
तो फ्रेंड्स हमने अभी दोनों साइड का इंसुलेशन निकाल लिया है, तो अभी इसको खोलेंगे। इसके दोनों नट खोल लेने हैं। देखो खोलने के बाद क्या करना है अभी हमें, इसका जो लाल वायर है ना, लाल वायर यहाँ पे एक लगेगा और यहाँ पे एक लगेगा, ठीक है। अंदर डाल के नट को टाइट कर लेना है, एकदम परफेक्ट। वैसा ही ये साइड का वायर, ये वायर इसके अंदर डालना है और इस स्क्रू को टाइट कर लेना है, ठीक है। तो अभी देख सकते हैं एक एक वायर तो हो गया है, इसका फेज का वायर हो गया। अभी इसको न्यूट्रल का वायर है, ये भी हम इसको ज्वाइन लगा देंगे। तो ज्वाइन को सीधा यहाँ पे नहीं लगा देंगे क्योंकि इधर कुछ फॉल्ट होता है तो सीधा इधर में चिपक जाएगा, थोड़ा बाजू में कर देंगे हम ज्वाइन। तो हम यहाँ पर, ठीक है, इसके यहाँ पर हम ज्वाइन लगाने वाले हैं। तो अभी मैं एक नाखून से इसको निशान करता हूँ, निशान करने के बाद एक्स्ट्रा वायर छील लेता हूँ, ठीक है। सीधा ज्वाइन लगाना है यहाँ पर। आपने देखा अभी कैसा मैंने ज्वाइन लगा दिया है इसमें। अभी इस ज्वाइन को हम टेप लगाएंगे ताकि ये यहाँ पे टच हो ना हो जाए और कहीं शॉर्टिंग ना हो जाए। तो इसके लिए हमें यहाँ पे टेप लगानी है और यहाँ पर इसको टेपिंग कर देंगे, ठीक है। अभी टेपिंग तो हो गया है, अभी इसको स्क्रू से टाइट कर देंगे। तो अभी देखो इसमें ना खाली एक ही साइड में ना ऐसा वायर डालने के उन्हें डालने के लिए और निकालने के लिए, तो इसको ना हम एक यहाँ पर और एक ऐसा लगाएंगे, ठीक है। तो एक थोड़ा का थोड़ा सा ये साइड वाला भी थोड़ा तोड़ देंगे, मतलब दूसरी वाली वायर भी इससे आराम से निकल जाए इसीलिए, ठीक है। ये साइड वाला थोड़ा ऐसा सेम, मतलब वायर निकालने के लिए परेशानी नहीं होगी, ठीक है। देखो ये भी उल्टा लगने वाला है ऐसा, स्क्रू को टाइट कर लेना है। तो गाइज़ अभी हमने यहाँ पे जॉइंट लगा दिया है। तो अभी हमने क्या किया है आपको एक शॉर्ट में बताता हूँ। तो यहाँ पर इसका एक स्विच था, सिलेक्टर स्विच था। ये क्या करता था, कम ज़्यादा करता था, यहाँ से एक दो तीन चार पे ऐसा कम ज़्यादा करता था। तो ये ख़राब हो गया, देख सकते हैं आप यहाँ पे ख़राब हुआ था। तो अभी हम हमने इसको सीधा निकाल दिया, सिस्टम से इसको निकाल दिया और उसके बदले ये स्विच लगा दिया। तो क्या होएगा अभी, तो जैसे हम पावर इसको चालू करेंगे तो पावर चालू करने के बाद यहाँ पर पावर आ, आ जाएगी। जैसे इसको ऑन करेंगे तो ये ऑन हो जाएगा। हाँ, जितनी गर्मी चाहिए उसके गर्मी होने के बाद ये बंद करेंगे तो सीधा ये इसका आगे का पावर कट हो जाएगा। अभी यहाँ पर हमने प्लग लगा दिया है, तो अभी ये ऑन करेंगे। ऑन करने के बाद अभी ये गर्म होना चाहिए। तो अभी आपको वीडियो में तो नहीं दिखेगा, पर मैं यहाँ पे महसूस कर सकता हूँ कि गर्म हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो अभी ये गर्म होना शुरू हो गया है। तो अभी हमारा ये जो भी जुगाड़ था वो सक्सेस हो गया है। देखो अच्छे तरह से गर्म होना चालू हो गया है। तो आपके इधर भी ऐसा कोई प्रॉब्लम होता हो तो इसको सीधा निकालने का है और उसके बदले ये स्विच लगा देने का है। तो आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।